चंपावत के लोहाघाट में नहीं रुक रही है मंदिरों में चोरी की घटनाएं। जी हां, लोहाघाट में एक और चोरी की वारदात सामने आई है मंदिर में। मामला छुलापे गांव के भूमिया मंदिर का है, जहां चोरों ने हाथ साफ कर दिया है। इसके बाद से स्थानीय नागरिकों ने एसडीएम लोहाघाट से कार्रवाई की मांग की है। आपको बता दें, लोहाघाट क्षेत्र के मंदिरों में चोरी की घटना रुकने का नाम नहीं ले रही है। चोरों ने एक बार फिर से चंपावत जिले के बाराकोट ब्लॉक के भूमिया मंदिर में हाथ साफ कर दिया है। हजारों रुपए के जेवर और बर्तन चुराकर भाग गए हैं। वारदात के बाद क्षेत्र की जनता में काफी आक्रोश है। छुलापे गांव के आक्रोशित ग्रामीणों ने ग्राम प्रधान कैलाश चंद्र पंत के नेतृत्व में लोहाघाट के एसडीएम रिंकू बिष्ट को ज्ञापन देकर जल्द से जल्द चोरी की घटनाओं का पर्दाफाश करने की मांग की है और चोरों को पकड़ने की मांग की है। ग्राम प्रधान कैलाश पंत ने बताया कि देर रात चोरों ने गांव के आस्था के प्रतीक भूमिया मंदिर का ताला तोड़कर देवता के कान के सोने के कुंडल, छतर और वहां मौजूद बर्तनों को चुरा लिया है। इसके अलावा गांव के ही रमेश चंद्र पंत के मकान का ताला तोड़कर उनका भी सामान चोर चुरा कर ले गए हैं। ग्राम प्रधान पंत ने कहा कि गांव में यह चोरी की सातवीं से आठवीं वारदात है, लेकिन अभी तक किसी भी चोरी का कोई पता नहीं चल पाया है। इसके कारण गांव में चिंता के साथ साथ आक्रोश भी है। पंत ने कहा कि अभी तक हुई चोरी की घटनाओं में पुलिस और राजस्व पुलिस के द्वारा एक भी घटना का पर्दाफाश नहीं किया गया है। ग्रामीणों ने प्रशासन से जल्द से जल्द चोरों का पता लगाने की मांग की है। क्षेत्र में लगातार मंदिरों में हो रही चोरी की घटना से क्षेत्र में काफी आक्रोश है। लोगों ने प्रशासन से जल्द से जल्द चोरों का पता लगाने की मांग की है और साथ ही साथ चोरी की घटनाओं पर अंकुश लगाने की मांग की है। आपको बता दें, कुल मिलाकर चोरों ने लोहाघाट विधानसभा क्षेत्र के लगभग सभी मंदिरों में अपना हाथ साफ कर लिया है, पर पुलिस और राजस्व पुलिस के द्वारा अभी तक एक भी चोरी का पर्दाफाश नहीं किया जा सका है, जो कि चिंता का विषय है।
आज हमने श्रीमान उप जिला अधिकारी जी को इसके बारे में एफआईआर दे दी है और हमारे गांव में कम से कम कुछ भी नहीं तो छः सात बार ये चोरी की वारदात हो गई है, जिसमें अभी तक कोई खुलासा नहीं हुआ है। और हमारे गांव में इस चोरी के माहौल से आदमी पलायन भी कर रहे हैं और बहुत भय का माहौल बना हुआ है, और जिसके कारण बुजुर्ग आदमी घर में रहने को बेबस हैं, परेशान हो रहे हैं माहौल भी है।
और।
तो
प्रशासन से ये मांग है कि जल्दी से जल्दी हमको न्याय दिलाया जाए और चोरों को पकड़ाया जाए, चोरी का खुलासा किया जाए।
अब
ये हमारे नीचे भूमिया मंदिर में छुलापे, ग्राम सभा छुलापे के नीचे भूमिया मंदिर में चोरी हुई है। एक छनाडेड़ा में हुई है और अभी से दो महीने पहले जमनगर और सिल्टन में चोरी हुई थी। उससे पहले हुई थी हमारी वहाँ ये मटियाना में और बहुत वारदातें हो गई हैं, ऐसे चार पांच वारदातें हो गई हैं छुलापे में।
लेकिन।
अब अभी तक चोरों का कोई पता नहीं चला है। हमारा प्रशासन से यही अनुरोध है कि जल्दी से जल्दी चोरों को पकड़ा जाए ताकि आगे कोई ये वारदात न हो।
लोहाघाट से लक्ष्मण सिंह बिष्ट की रिपोर्ट।